अक्सर हमारे घरों में दूध फट जाते हैं फ्रेंड्स, है ना? ज़्यादा गर्मी की वजह से या फिर जब हम दूध को गर्म करना भूल जाते हैं तो उसके वजह से। लेकिन आज जो मैं आपको ये रेसिपी बताऊंगी तो fate huye doodh को आप बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। जब हमारे घरों में दूध फट जाते हैं तो हमें लगता है कि लो हमारा तो ये जो दूध है वो वेस्ट हो गया है। या तो हम क्या करते हैं कि दूध में ये जो fate huye doodh में कच्चा छेना उसको हम निकाल लेते हैं। और देखिए जो दूध फटता है ना वो अच्छा से फटता भी नहीं है। कच्चा छेना बनाने के लिए भी नींबू देकर फाड़ा जाता है, पानी अलग और छेना अलग। लेकिन देखिए इस तरीके से हो जाता है ना तो पूरा ही वेस्ट हो जाता है। तो कई लोग तो इसके अंदर का जो छेना है उसको निकाल कर खा लेते हैं और जो एक्स्ट्रा का जो पानी बच जाता है उसको लोग फेंक देते हैं। तो आज हम फ्रेंड्स पूरा टोटली दूध का हम उपयोग करेंगे, कुछ भी वेस्ट नहीं करेंगे इसमें। तो पहले आपको क्या करना है ना कि पहले आप बड़े से बर्तन में इसको आप ट्रांसफ़र कर लें जिसमें भी आप बनाना चाहें। तो ये देखो आप, और हाँ ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ दूध को ही इसमें ऐड करेंगे, जो फटा हुआ दूध है ना छेना उसको भी हम इसमें ऐड करेंगे, मतलब टोटल इसको हम ऐड कर देंगे। क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ हम fate huye doodh से खीर बनाएंगे और आप यकीन मानिए इतनी टेस्टी बनती है ना कि खाकर बिल्कुल ही मज़ा आ जाता है। तो जब भी आपके घर में दूध फटे तो बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है, जैसे मैं बताऊंगी बिल्कुल वैसे आपको करना है। तो देखिए खीर बनाने के लिए पहले तो आपको चावल ले लेना है। तो यहाँ पर आपको बासमती चावल हो या फिर कोई भी इस, या फिर देखिए टूटा हुआ चावल भी आता है छोटा-छोटा, तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जो भी चावल हो ना उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको क्लीन करके धो लेना है आपको। तो देखिए दूध में ना उबाल आ चुका है। तो फ्रेंड्स ये जो दूध है नहीं, फटा हुआ दूध है, तो ये पूरा उबाल आएगी नहीं, मतलब ये सूखती जाएगी। जैसे दूध कैसे सूखता है उबाल आने के बाद, तो बिल्कुल वैसे ही सूखती जाएगी। तो ये देखो आप अच्छे से ना उबलने लगी है हमारा फटा हुआ दूध, ये देखो आप, है ना, इस तरीके से उबलने लगेगी। तो जब इस तरीके से उबलने लगे तो आप, आप इसमें डाल दो वही जो हमने चावल को धो कर रखा था। और हाँ फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे घर में भी दूध फट गया था, तो टोटल दो लीटर दूध था मेरे पास। और ये भैंस का दूध था, फुल फैट क्रीम, और आप देख सकते हैं अच्छा से ना फटा भी नहीं था, तो मुझे तो लगा कि लो वेस्ट हो गया, लेकिन नहीं, हम इसको पूरा उपयोग करेंगे। तो ये देखो अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर मीडियम फ्लेम करके आपको अच्छे से इसको पकाना है। यहाँ पर हम क्या करेंगे कि छः से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे इसको हम। और ये देखिए, और हाँ पाँच से छः मिनट छोड़ने का मतलब ये नहीं कि बीच में आप चलाए नहीं, बीच में चलाते रहिए, नहीं तो क्या होगा कि ये चिपक जाएगी बर्तन में, क्योंकि फटा हुआ दूध है ना वो जल्दी चिपक जाती है। और ये देखो आप इस तरीके से पाँच छः मिनट के बाद हम देखेंगे तो ये देखो अब आपको चीनी कब डालना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो पहले आपको एक चावल निकाल लेना है इसमें से, और अब हम चेक करेंगे कि कितना पका है। तो फ्रेंड्स जब यहाँ पर चावल हमारा अस्सी परसेंट पक जाए, मतलब हल्का सा कच्चा रहे चावल, तब हमें चीनी को ऐड करना है। अगर आपने पहले ही चीनी ऐड कर दिया ना तो क्या होगा कि चावल हमारे अच्छे से पकेंगे नहीं, बहुत ही टाइम लगेगा पकने में। तो इसीलिए आपको ये बात को ध्यान देना है कि चीनी आपको हमेशा लास्ट में ही ऐड करना है, जब हमारा चावल अस्सी प्रतिशत पक जाए तब।
और ये देखो आप, चावल अच्छे तरीके से हमारा उबल रहा है, पक रहा है। तो अब हम चीनी डालेंगे कितना, तो यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स ढाई सौ ग्राम चावल का यूज किया है, तो यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम चीनी ऐड किया है। तो जितना आप चावल लें उतना ही चीनी आपको लेना है। यहाँ पर आप डरिए मत, बिल्कुल भी ज़्यादा मीठी नहीं होगी और कम मीठा का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, क्योंकि इतनी भी परफेक्ट मीठी बनेगी। और बस ये देखो आप अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर देंगे हम और फिर से हम ना इसको छः से सात मिनट के लिए पकाएंगे। छः से सात मिनट के बाद जो हमारा खीर है बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि ये जो दूध है वो गाढ़ी होती जाएगी और जो हमारा छेना है वो जो देख रहे थे आप शुरू में जो मोटा मोटा था वो भी अब महीन हो जाएगी, बारीक हो जाएगी, बिल्कुल आपको पता नहीं चलेगा, छोटे छोटे चंक्स हो जाएंगे। ये देखिए पता नहीं ना चल रहा उतना, ये देखो आप बिल्कुल इस तरीके से। और ये देखो आप, मैंने इसको ना छः से सात मिनट के लिए पका लिया है। और अब हम चेक करेंगे कि जो हमारा चावल का खीर है वो बनकर तैयार हुआ है कि नहीं। तो उसी तरीके से हम एक चावल को निकालेंगे। ये देखो आप सावधानी से भी बहुत ही गर्म है। ये देखो अब ठंडा होने के बाद इसको हम चेक करेंगे। तो इस तरीके से उंगली से प्रेस करें और ये देखो आप जब अच्छे से देखिए इस तरीके से हो जाए ना, चावल हमारा पक जाए, तो समझिए कि जो हमारा खीर है वो बनकर रेडी हो गया है। यहाँ पर फ्लेम को हम बंद कर देंगे। और ये देखो फ्रेंड्स अभी ठंडा नहीं हुआ है, मैंने इसे गर्म में ही निकाला और जब ठंडी हो जाएगी ना तो ये जो खीर है और भी अच्छे से सेट हो जाएगी। और फ्रेंड्स यकीन मानिए खाने में इतनी अच्छी लगेगी कि जब आपका दूध फटे भी ना ना तो आप जानबूझकर फाड़िएगा दूध को, बहुत ही अच्छी बनती है खीर। जैसे हम दूध वाला खीर बनाते हैं ना उससे भी अच्छा लगेगा, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।